आपका पहला सवाल है, भारत में सती प्रथाकों का प्रदिबंदित किया गया? आपका ओप्षन है A. 1828 B. 1839 C. 1831 D. 1835 इसका सेही उत्तर है B 1829 आपका दूसरा सवाल है कीदी स्तम्प तथा कुम्भलगड प्रशस्ति की रचना किस ने की थी? आपका ओप्षन है A. कवी महेश ने B. मंदन ने C. गोविंग ने D. इनमे से कोई नहीं इसका सेही उत्तर है अब कवी महेश ने आपका तीसरा सवाल है हुर्णा सम्मिलन कब हुआ था? आपका ओप्षन है A. 1727 E में B. 1734 E में C. 1770 E में D. 1717 E में इसका सेही उत्तर है B. 1734 E में आपका चौथा सवाल है वार्समुद्र किस वंश की राजधानी थी? आपका ओप्षन है A. होईसल B. पांडिय C. चे D. चोण इसका सेही उत्तर है आपका पाँचवा सवाल है सचिंद्र बोस्द्वारा डिजाइन किया गया कलकत्ता फ्लैट किस वर्ष कलकत्ता में फहराया गया आपका ओप्षन है A. 1904 B. 1905 C. 1906 D. 1907 इसका सेही उत्तर है C. 1906 आपका चे सवाल है भारत में केंद्रिय बैंक विवसाय कारिकिस बैंक द्वारा प्रस्तुत किया जादा है आपका ओप्षन है A. भारतिय रिजर्व बैंक B. भारतिय स्टेट बैंक C. युनाइटेड बैंक ओफ इंडिया D. यूनियन बैंक ओफ इंडिया इसका सेही उत्तर है आपका सात्वा सवाल है, विश्व बैंक का मुख्याले कहा है, आपका आप्षन है, आप वाशिक्तन दी-सी में, बी जेनेवा में, सी हेग में, डी पेरिस में, इसका सेही उत्तर है, अप वाशिक्तन दी-सी में, आपका आटपा सवाल है, वर्ल्ड देवलप्मेंट रिपोर्ट निम्लिखित में से किस संस्था का प्रगाशन है, आपका आप्षन है, आ, अंतराश्य मुद्राकोश, बी, विश्व व्यापर संगठन, सी, विश्व बैंक, दी, अंकटार, इसका सेही उत्तर है, सी, विश्व बैंक, आपका दूसरा सवाल है, न, भागिय रिज्र्व बैंक निम्लिखित में से किस तर का निर्हारण नहीं करता है, आपका आप आपका आपक्शन है, आप बैंक दर, बी, रिवर्स रेपो दर, सी, आईकर दर, दी, रेपो दर, इसका सेही उत्तर है, सी, आईकर दर, आपका दस्वा सवाल है, द्रामेन शेत्र के बहु संख्यर लोग रिंट की आवश्रक्ता को पूरा करने के लिए निम्लिखित में से क इसके पास जाते हैं, आपका आपक्शन है, आप साहुका, बी, आर बी, आई, सी, नाबार, दी, विदेशी बैंक, इसका सेही उत्तर है, आप साहुका.